देखिए, हिस्ट्री में बहुत कम ऐसे वॉर्स हुए हैं जहां पर न्यूक्लियर फैसिलिटीज अटैक में आई हो। ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर अटैक्स हुआ है इंडिविजुअली या फिर एक साथ स्टक्सनेट वायरस जैसे, लेकिन ऐसा बहुत कम हुआ है कि वॉर में न्यूक्लियर प्लांट एक फ्रंट पर हो, दो कंट्रीज यहां पर इस न्यूक्लियर प्लांट की ओनरशिप के लिए लड़ाई कर रही हो। और आज जब ये प्लांट रशिया के ओनरशिप में आ चुका है बहुत पहले से ही, तब यहाँ यूक्रेन कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि ड्रोन से न्यूक्लियर प्लांट फैसिलिटीज पर अटैक कर रहा है। Now it's not just related to that, लेकिन दोनों पार्टीज एक दूसरे पर इल्जाम लगा रही है कि आप न्यूक्लियर वॉर स्टार्ट करना चाहते हो, आप न्यूक्लियर वॉर स्टार्ट करना चाहते हो। And that has risen again in the past few days, जब दोबारा ज़ैपोरिजिया न्यूक्लियर प्लांट पर अटैक्स की न्यूज आई थी और दोबारा यूक्रेन और रशिया ने एक दूसरे पर एलिगेशंस लगाए। Now these are the facilities जो यूक्रेन की न्यूक्लियर रिएक्टर फैसिलिटीज हैं। लेकिन आप देखो इनमें से सबसे ज्यादा अगर कोई कंट्रोवर्शियल है आज के वॉर के टाइम पीरियड में, so that is this only. अब इतना तो ठीक है, लेकिन करंट सिचुएशन थोड़ी सी ये भी समझ लो कि आखिर ये प्लांट कितनी एनर्जी प्रोड्यूस करता था। इसमें सिक्स रिएक्टर्स थे और सिक्स गीगावाट तक ये एनर्जी प्रोड्यूस कर रहा था। यूक्रेन की 27% इलेक्ट्रिसिटी ये अकेला प्लांट सप्लाई कर रहा था before the war time period. अब यहां लोग ये भी बोल रहे हैं कि देखो जैसे नाइनटीन एटीज़ में चेरनोबिल में एक ग्रेट डिजास्टर हुआ, जब एक रिएक्टर में प्रॉब्लम आई इसके, वैसा ही कुछ यहां पर भी हो सकता है अगर ये दोनों कंट्रीज एक दूसरे के साथ लड़ाई बंद नहीं करती है। But it's not true. आप यहां देखो चेरनोबिल जब आया था तो लोगों को सेफ्टी मेजर्स उतना पता नहीं थे। न्यूक्लियर रिएक्टर्स में वाटर को as a secondary coolant use नहीं किया जाता था। अगर कोई न्यूक्लियर रिएक्टर यहाँ पर फ्यूल जनरेट कर रहा है, एनर्जी जनरेट कर रहा है, तो अब इसके आसपास वाटर को एज अ सेकेंडरी कूलेंट भी यूज करते हैं। वाटर प्राइमरी कूलेंट भी होता है, सेकेंडरी कूलेंट भी यूज करते हैं, और पूरा जो न्यूक्लियर रिएक्टर है उसकी एक्स्ट्रा केसिंग करके रखते हैं, लेयर्स करके रखते हैं आयरन स्टील वगैरह से। लेकिन एक एग्जाम्पल है फुकुशिमा डिजास्टर का। जब फुकुशिमा डिजास्टर हुआ उस टाइम पीरियड पर किसी ने ये सोचा नहीं था कि फुकुशिमा इस लेवल तक यहाँ पर लोगों को प्रॉब्लम्स क्रिएट करेगा, बिकॉज किसी ने ये इमेजिन नहीं किया था कि सुनामी आने की वजह से ठीक है प्लांट पर इतना इंपैक्ट नहीं होगा, लेकिन क्योंकि सुनामी से पूरा जो आउटेज है, पावर आउटेज, वो इंपैक्ट हो गया। और जब प्लांट में जाने वाली पावर आउटेज, क्योंकि एनर्जी जब प्रोड्यूस करनी है तो कुछ एक्सटेंट तक एनर्जी लगती भी है, अगर आप ये कम कर दोगे तो यहाँ पर बहुत लाइकली चांस होता है कि जो मॉडरेटर है रिएक्टर का वो मेल्ट डाउन हो जाएगा। और भैया अगर ये मेल्ट डाउन हो गया तो बहुत पॉसिबिलिटी होती है कि रेडिएशन यहाँ से बाहर निकल आएगा। ऐसा ही कुछ चेरनोबिल के टाइम पर हुआ जब रेडिएशन आपकी आयोडीन 131 आइसोटोप बाहर निकला और इसने आसपास के मल्टीपल एरियाज को इंपैक्ट किया।
लेकिन अब ऐसा बोल रहे हैं कि देखो ये बहुत महीनों से शायद बंद है प्लांट, लेकिन इसलिए ज़रूरी नहीं है कि आयोडीन 131 यहाँ से रिलीज हो, लेकिन सीजियम के आइसोटोप्स भी रिलीज हो सकते हैं and that can cause severe health concerns in entire southern Ukraine. अब यहाँ कनेक्टिविटी है क्रीमिया से, तो क्रीमिया पर भी इम्पैक्ट पड़ सकता है और यूक्रेन के ऊपर फर्दर नॉर्थ के एरियाज ज़ैपोरिजिया के उस पर भी इम्पैक्ट पड़ सकता है। लेकिन क्या इससे ये कंट्रीज रुकने वाली है? Will come to that part, but before that देखो Unacademy आपके लिए एक ऑफलाइन यहाँ पर ऑप्शन लेकर आया है, आप ऑफलाइन आकर पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। बहुत ही अच्छे वेल नोन प्रोमिनेंट फैकल्टीज हैं। इंग्लिश मीडियम में ये जो बैचेज हैं ये करोल बाग में चलेंगी, हिंदी मीडियम में मुखर्जी नगर में चलेंगी और Prayagraj में यही फाउंडेशन की batch English and Hindi medium में यहाँ पर चलने वाली है। अगर दिल्ली नहीं आ सकते तो Prayagraj सेंटर विजिट कर सकते हो। और इनके बारे में और जानने के लिए कैसे आपको टीचर्स गाइड करते हैं, CSAT आपका कैसे प्रिपेयर करवाते हैं, ऐसे कैसे प्रिपेयर करवाते हैं, current affairs के लिए इसी बैच के साथ क्या आपको करना चाहिए इंटीग्रेट करने के लिए, मेंटरशिप का ऑप्शन इसमें कैसे अवेलेबल है, एजुकेटर्स के साथ कैसा इंटरेक्शन रहता है, आप सेंटर भी विजिट कर सकते हो या फिर वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसको आप क्लिक कर सकते हो। लाइकवाइज Unacademy ऐप है, देखो ऐप आप डाउनलोड कर सकते हो, आपको कंटेंट मिल जाएगा इससे अलग अलग और आपको इससे फीचर्स मिल जाएंगे, तो इसका भी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। Let's move forward. तो थोड़ा सा History देख लेते हैं। देखिए History में भी ऐसा हुआ है, जैसे एक इराकी रिएक्टर था जिसको इसराइल ने 1981 में अटैक किया इन अ प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक, ताकि इराक न्यूक्लियर वेपन्स को डेवलप नहीं कर पाए, लेकिन उस टाइम पीरियड पर ये रिएक्टर प्रॉपरली डेवलप नहीं हुआ था। ऐसे ही ईरान का एक बुशहर न्यूक्लियर फैसिलिटी है, again very prominent, Iran Iraq war के टाइम पीरियड पर 87 में इसके ऊपर अटैक हुआ था और तब फॉर द फर्स्ट टाइम ये रियलाइज हुआ था कि न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस भी काफ़ी ज़्यादा वल्नरेबल है। ऐसे ही आप देखो एक और यहाँ पर स्लोवेनियन Nuclear Power Plant पर अटैक हुआ था और इससे बहुत ज़्यादा की कंसर्न्स आए थे, बिकॉज इसके पहले कभी directly as such regional tensions की वजह से अटैक्स नहीं हुए थे। तो इसकी वजह से आप देखो एनीवेज सिक्योरिटी टाइटन की जा रही है, बट इंटरनेशनल कंट्रीज का यहाँ पर इम्पैक्ट देखो, आप इन कंट्रीज की हिमायत देखो, इस पूरे यहाँ पर सिनेरियो से यूक्रेन की इलेक्ट्रिसिटी पर इम्पैक्ट पड़ रहा है। ऐसे ही आप देखो यहाँ पर अलग अलग चीज़ों पर यूक्रेन के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ रहा है, लेकिन IAEA international atomic energy agency जो इन सारी चीज़ों को देखता है वो सिर्फ वार्निंग देता रह जाता है। यहाँ पे इनके डायरेक्टर जनरल ने स्टेटमेंट्स दिए कि यहाँ पर आपको यहाँ ये जो इसका न्यूक्लियर प्लांट है इसको सेफ्टी यहाँ पर करनी चाहिए। अपने इंस्पेक्टर्स ही न्यूक्लियर प्लांट की विसिनिटी में आसपास थोड़ा बहुत रख देते हैं, बोलते हैं कि हम गाइड करेंगे न्यूक्लियर प्लांट की सेफ्टी के लिए, राइट, लेकिन इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर पाते।
और ऐसे ही आप देखो इंटरनेशनल कंट्रीज यहाँ पर रिस्पॉन्स क्या करती है, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट। तो ये क्या बोलती है यहाँ पे, यूएस क्या बोलता है कि देखो ये सारा इसलिए हो रहा है क्योंकि रशिया ने इन्वेड किया तो रशिया को इमीडिएटली विड्रॉ करना चाहिए। यूएस के जितने साथी होंगे सारे यही बोलेंगे, और वहीं जो रशिया के साथी होंगे जैसे चाइना, वो बोलेगा कि नहीं इसमें यहाँ पर गलती ये है कि आपने इसको ठीक से मैनेज नहीं किया है। वो कुछ पैसा वैसा दे देंगे यूक्रेन के न्यूक्लियर जो फैसिलिटीज़ है उसको रिवाइव करने के लिए या कॉम्पनसेशन के तौर पर, लेकिन एग्जैक्टली जैसे यूएस स्टैंड लेता है वैसा नहीं देगा। चाइना बोलेगा कि न्यूक्लियर सेफ्टी की नेसेसिटी है जिसको ट्रांसेंड करेगी बॉर्डर्स के अक्रॉस, और फाइनेंशियल सपोर्ट हम अफर्म करते हैं आईएईए के न्यूक्लियर सेफ्टी इनिशिएटिव्स के लिए यूक्रेन में, तो ये इस टाइप से मैटर को निपटा देंगे। मतलब हो क्या रहा है, हर कोई अपने जियोपॉलिटिकल कंसर्न्स की वजह से यहाँ पर स्टैंड ले रहा है और हर कोई अपने जियोपॉलिटिकल कंसर्न्स की वजह से रिएक्ट कर रहा है, लेकिन किसी को ये वर्ल्ड सेफ्टी का और ग्लोबल डिसआर्मामेंट का ध्यान नहीं है, किसी को भी न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट का ध्यान नहीं है, किसी को ये नहीं ध्यान आ रहा है कि अगर यहाँ पर कुछ भी एज सच एक्सीडेंट होता है, prevention is always better than cure. अगर एक्सीडेंट हो जाएगा who will be responsible firstly, and इसका ग्लोबल लेवल पर अगर इंपैक्ट आता है तो आप उसको कैसे प्रिवेंट करोगे, दैट नो वन टेल्स। ऐसे ही आप देखो यहाँ पर अटैक्स, आईएईए ने कुछ प्रिंसिपल्स दिए हैं, जैसे no attacks on the plant, कि प्लांट पर डायरेक्टली कोई अटैक ना हो। अब क्या ये ब्रीच नहीं हुआ है? ब्रीच हुआ है। यूक्रेन की बात कर लो, बार बार ड्रोन अटैक्स कर रहे हैं, रशिया ऐसा बोल रहा है क्योंकि प्लांट रशिया की ओनरशिप में आ गया। अब यूक्रेन चाहे इनकी टेरिटरी में है ये प्लांट, लेकिन अभी तो ये टेरिटरी यूक्रेन के कंट्रोल में नहीं है, और यूक्रेन का सोचेगा छोटे मोटे इसमें ड्रोन अटैक्स करवाते हैं, not on core facility of Zaporizhzhia, लेकिन आसपास की जो जगह है, जैसे जो पावर आउटेज है वहां से यहाँ पर अटैक करवाते हैं, इस टाइप की जगहों से अटैक करवाते हैं जिससे इनके ऊपर प्रेशर बनेगा। ऐसे ही आईएईए ने और प्रिंसिपल्स दिए हैं, कोई भी हैवी वेपन्स को स्टोर नहीं करोगे, ऑफ साइड जो पावर स्टेबिलिटी है उसको आप मेंटेन करोगे, और एक्सटर्नल पावर सोर्सेज जो न्यूक्लियर रिएक्टर के लिए बहुत ज़रूरी है उनकी स्टेबिलिटी के लिए, वो कंसिस्टेंटली स्टेबल होने चाहिए और उनको रिस्क पर नहीं रखना चाहिए। लेकिन ये सारे कंसर्न्स वायलेट किए जा रहे हैं, आप ये देख ही रहे हो। प्रोटेक्शन ऑफ क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, अरे प्रोटेक्शन कर कैसे पाओगे जब वॉर चल रहा है, जब यही नहीं पता कि ये किसके हाथ में जाएगा ये एग्जैक्टली। ऐसे ही integration of safety principles, so all that is going on. अब ये रिएक्शंस देख लो आप, अलग अलग कंट्रीज के रिएक्शंस हैं। सो चैलेंजेस आ रहे हैं ज़ैपोरिजिया में, एंड चैलेंजेस का सोल्यूशन क्या है? सबसे पहले तो ये कि कंट्रीज को कंसेंसस बनाना चाहिए inside United Nation Security Council. इस पूरे मुद्दे की बात आईएईए में भी हुई है, जहां आईएईए ने ये सारे प्रिंसिपल्स दिए थे, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भी हुई है, लेकिन इसमें पॉलिटिक्स के अलावा और कुछ हो नहीं पाया। तो आप बताइए और इसके क्या सोल्यूशंस हो सकते हैं? क्या बिना कंसेंसस के हम ऐसा कोई सेफ्टी मेजर अचीव कर सकते हैं? रशिया और यूक्रेन के जो ड्रोन अटैक्स हैं या फिर इस टाइप के जो एनार्किस्ट एलिमेंट्स हैं, इनके ड्रोन अटैक्स को कैसे यहाँ पर रिपेल करेगा और कैसे इस प्लांट की सेफ्टी इंश्योर करेगा जिससे आसपास के सारे रीजन्स की सेफ्टी इंश्योर हो सके? बताइए ज़रूर। Thank you people, like share subscribe.
Unacademy. Let's crack it.